नमस्कार दोस्तों, आज 25 दिसंबर है। आप सभी को बड़ा दिन छुट्टी की हार्दिक शुभकामनाएं। क्रिसमस डे है, साथ ही हमारे पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी का जन्मदिन की ढेर सारी आपको बधाइयाँ। और बीएचयू के संस्थापक मदन मोहन मालवीय के भी आज जन्मदिन है। तो ऐसे महानुभाव हमारे इस भारत में पैदा हुए, उन सभी को जन्मदिन की आप सभी की हार्दिक बधाइयाँ और शुभकामनाएं। आज मैं आपको प्रोटीन से संबंधित कुछ प्रश्नों को पूछ रही हूँ। प्रोटीन, मैंने प्रोटीन को डिटेल्स में आपको बताया है, तो मैं समझती हूँ कि आपको प्रोटीन अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। उससे संबंधित मैं कुछ प्रश्नों को पूछ रही हूँ। बच्चे हमसे कहते हैं मैडम आप बोलती हैं तो मुझे सुनाई ज़्यादा नहीं पड़ता, इसलिए आप लिख करके बताइए। मेरे प्यारे बच्चों, लिखने में बहुत टाइम लग जाता है और मैं नहीं चाहती हूँ कि आपका समय बर्बाद हो और मैं भी अपना समय बर्बाद करूँ। आप जानते हो विद्यार्थी के लक्षण में काक चेष्टा बको ध्यानम, काक की तरह चेष्टा होना चाहिए और बको ध्यानम मतलब बगुले की तरह ध्यान होना चाहिए। तो आप अपना ध्यान बगुले की तरह रखो, दो चीज पर ज्यादा फोकस करो, काक चेष्टा बको ध्यानम, तो बगुले की तरह आपका ध्यान होना चाहिए। आज मैं आपको बताऊंगी प्रोटीन के बारे में। पहले वीडियो में मैंने, इसके पूर्व के वीडियो में आप जाकर के देख सकती हैं, प्रोटीन पर मैंने अच्छे डिटेल्स में आपको जानकारी दी है। आज के इस वीडियो में मैं प्रोटीन से संबंधित कुछ एमसीक्यू मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के बारे में पूछूंगी आपको। तो आप ये देखिए, प्रोटीन जो कि हमारे बिल्डिंग ब्लॉक्स ऑफ बॉडी कहलाता है, शरीर का आधारशिला है। अगर एग्जामिनेशन में ये प्रश्न आए कि प्रोटीन वाला तत्व कौन सा भोज्य पदार्थ है, मैंने आंसर बता चुके हैं। तो अब आप आज के इस क्वेश्चन पर थोड़ा ध्यान दो और देखो कि किस अमीनो अम्ल का स्वाद मीठा होता है। आप कहो मैडम आप तो प्रोटीन पढ़ा रहे थे, अमीनो अम्ल कहाँ से हो गया? पूछोगे ना प्रश्न कि मैडम आप तो प्रोटीन की बात कर रही थी, अमीनो अम्ल कहाँ से आ गया? मेरे प्यारे बच्चों, अमीनो अम्ल कौन सा है? प्रोटीन का सिंपलेस्ट यूनिट है। जब कभी भी प्रोटीन टूटता है तो वो अपने सिंपलेस्ट यूनिट, सरलतम इकाई अमीनो अम्ल बनाता है। इसी तरह से जब ग्लूकोज जो है वो आपका कार्बोहाइड्रेट का सरलतम यूनिट है, कार्बोहाइड्रेट टूटता है तो उसका सिंपलेस्ट यूनिट ग्लूकोज कहलाता है। इसी तरह से वसा टूटता है तो फैटी एसिड और ग्लिसरॉल बनाता है। तो आज मैं बता रही हूं कि किस अमीनो अम्ल का स्वाद मीठा होता है। बताओ, ट्रिप्टोफैन, आर्जिनिन, एलानिन या कोई और, या इनमें से कोई नहीं? किसका स्वाद जो है मीठा होता है?
बताओ, प्रश्न का उत्तर दीजिए। किस अमीनो अम्ल का स्वाद मीठा होता है? ट्रिप्टोफैन, आर्जिनिन, एलानिन, ये तीन अमीनो एसिड है आपके समक्ष। किस अमीनो अम्ल का स्वाद मीठा होता है? आंसर है आपका एलानिन, इसका स्वाद होता है मीठा। ट्रिप्टोफैन स्वाद रहित है, टेस्टलेस है, ये कैसा होता है? स्वाद रहित। और आर्जिनिन, इसका स्वाद होता है कड़वा। समझ गए? ट्रिप्टोफैन स्वाद रहित, आर्जिनिन कड़वा, एलानिन होता है मीठा। क्वेश्चन नंबर दो, प्रश्न नंबर दो है वो ये कि चावल के प्रोटीन को कहते हैं, चावल के प्रोटीन को कहते हैं, क्या कहते हैं? कोलेजन, जीन, एरेचिन या आर्जिनिन। चार ऑप्शन है, क्या बोलेंगे? चावल के प्रोटीन को कहते हैं कोलेजन, जीन, एरेचिन या आर्जिनिन। आंसर बताइए आप, डिटेल्स बताई हुआ आपको। कोलेजन किसे पाया जाता है आपको पता है? हड्डियों में। जीन किसे मिलेगा? मक्का में। एरेचिन किसमें मिलेगा? मूंगफली में। आर्जिनिन किसे मिलेगा? चावल में। तो कौन सा करेक्ट आंसर हुआ? चौथा, चावल में मिलता है आर्जिनिन। समझ आ गई बात को? चावल के प्रोटीन को कहते हैं आर्जिनिन। आपको पता है ग्लाइडिन, ग्लूटेनिन एक गेहूं का प्रोटीन कहलाता है। इसी तरह से क्वेश्चन नंबर तीसरा, क्वेश्चन नंबर तीसरा सुनिए। कोशिका में उपस्थित रहता है, कोशिका में उपस्थित रहता है लाइकोप्रोटीन, ग्लाइकोप्रोटीन, फास्फोप्रोटीन या इनमें से कोई नहीं। क्या आंसर है? आंसर बताइए। कोशिका में उपस्थित रहता है लाइपोप्रोटीन, ग्लाइकोप्रोटीन या फास्फोप्रोटीन, बताओ कोई। देखो कोशिका में उपस्थित रहता है लाइपोप्रोटीन। कोशिका किसका बना होता है? लाइपोप्रोटीन का। ग्लाइकोप्रोटीन किसमें रहता है? अंडा में।
अंडों में, ठीक है। और फास्फोप्रोटीन रहता है किसमें? दूध के कैसोनिजोन में, दूध के कैसोनिजोन में। समझ गई बात को? चौथा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्थ, मांसपेशियों का प्रोटीन कहलाता है। मांसपेशियों का प्रोटीन को हम क्या कहते हैं? Amandin, option number one amandin, second hordein, third glutenin, चौथा मायोसिन। कौन सा आंसर है करेक्ट? देखिए, मांसपेशियों का प्रोटीन कहलाता है एमेंडिन, हार्डिन, ग्लूटेनिन या मायोसिन। क्या कहते हैं? मांसपेशियों का प्रोटीन कहलाता है एमेंडिन, हार्डिन, ग्लूटेनिन या मायोसिन। आपको पहले भी डिटेल्स पढ़ाए थे। मांसपेशियां के प्रोटीन कहलाती हैं एक्टिन और मायोसिन, डिटेल्स में बताया था, आपने देखा होगा। समझ गए? एमेंडिन जो प्रोटीन है वो बादाम में मिलता है, हार्डिन आपका जौ में मिलता है और ग्लूटेनिन आपका गेहूं में मिलता है। मायोसिन और एक्टिन जो दो हैं वो आपके किसमें मिलते हैं? मांसपेशियों में। इसी तरह से क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखो, पांचवा क्वेश्चन नंबर, रक्त का प्रोटीन कहलाता है। रक्त का प्रोटीन को क्या कहेंगे हम? हीमोग्लोबिन, कोलेजन, एक्टिन या जीन। क्या है आंसर? फिर से देखो, रक्त का प्रोटीन कहलाता है हीमोग्लोबिन, कोलेजन, एक्टिन, जीन। आप आंसर जानते होंगे अच्छी तरह से, मेरे ख्याल से सारे बच्चे इसका जवाब दे देंगे। रक्त का प्रोटीन कहलाता है हीमोग्लोबिन। बहुत बार क्लास में पढ़ाए हैं, अनेक बार पढ़ाए हैं। कोलेजन आपकी अस्थियों का प्रोटीन है, एक्टिन मांसपेशियों का प्रोटीन है और जीन आपका मक्का का प्रोटीन है। समझ गए बात को? ये पांच क्वेश्चंस मैंने आपको लिख करके बताया है। छठा क्वेश्चंस मैं आपको बोल के बता रही हूं, आप बगुले की तरह ध्यान लगा करके सुनो। यह है आर्जिनिन का स्वाद होता है। आर्जिनिन का स्वाद होता है मीठा, कड़वा, खट्टा या स्वाद रहित। बोलिए भाई, क्वेश्चन नंबर छह, आर्जिनिन किसमें पाया जाता है? अभी मैंने बताया चावल में। आर्जिनिन का स्वाद होता है, कैसा होता है स्वाद बताइए? मीठा या कड़वा या तीखा या स्वाद रहित? कैसा इसका स्वाद है? आर्जिनिन का स्वाद होता है कैसा बताओ आप? कड़वा। मीठा स्वाद किसका होता है? सीरीन, एलानिन और ग्लाइसिन का। अगर मीठा स्वाद हम देखेंगे तो किसका है मीठा स्वाद? याद कर लेना, सीरीन, एलानिन और ग्लाइसिन, इसका स्वाद होता है मीठा। कड़वा किसका हुआ? आर्जिनिन का। तो दो चीज आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है, समझ गए। अब अगर ये प्रश्न पूछा जाए सातवां, अस्थियों में कौन सा प्रोटीन होता है? हड्डियों में या अस्थियों में, सातवां नंबर क्वेश्चन नंबर सेवेंथ, अस्थियों में कौन सा प्रोटीन होता है? आप बताइए कौन सा होता है? एक्टिन, मायोसिन, ग्लाइसिन, ग्लूटेनिन या collagen? Option collagen, gene, glutenin, क्या है इसका करेक्ट आंसर? या मायोसिन? कौन सा है करेक्ट आंसर बताओ आप। The correct answer is collagen. मैंने पहले भी बताया था कि कोलेजन नामक प्रोटीन मिलता है हड्डियों में। एक्टिन और मायोसिन नामक प्रोटीन मिलता है आपको किसमें? मांसपेशियों में। फास्फोप्रोटीन मिलता है दूध के कैसिनोजन में। लाइपोप्रोटीन मिलता है सेल्स में, कोशिकाओं में। ये सारी चीज मैंने आपको डिटेल्स बताई हुई है। अब क्वेश्चन नंबर आठवां, एक क्वेश्चन सोचती हूँ और बता ही दूं आपको, इसका आंसर आपको देना पड़ेगा। दो क्वेश्चन मैं पूछ रही हूँ जिसका मैं आंसर नहीं बताऊंगी, आप जो आपने बुक्स पढ़े हैं उसमें मिटा देती हूँ इसको। आप देख लिया आपने?
पॉलीपेप्टाइड है एक प्रकार का, पॉलीपेप्टाइड है एक प्रकार का, एक प्रकार का क्या है वो? साधारण प्रोटीन है या संयुक्त प्रोटीन है या आपके उद्भूत प्रोटीन है या इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का उत्तर मैं आपके ऊपर छोड़ रही हूँ। तो आप अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और चीज़ों को ध्यान से सुनो बेटा, आपको याद रहेगा। तब तक जाने की दो इजाज़त, बाय बाय, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले एपिसोड के साथ।